उत्तर प्रदेश का कानपूर कानपूर वाले विकास दुबे के बाद एक बार फिर से ये शहर सुर्खियों में है इस बार इन सुर्खियों की वजह बने हैं लगातार सामने आ रहे लव जिहाद के मामले ताजा मामला गोविंद नगर थाना छेत्र के गुजौनी का है आरोप है कि अफजल अंसारी नाम के एक युवक ने अपना नाम रमन बताकर एक युवती को अपने प्रेम जाल में फसाया युवती के घरवालों का आरोप है कि अफजल उनकी बेटी का ब्रेनवाश कर उसे अपने साथ ले गया युवती के पिता प्राइवेट नौकरी करते हैं माबाप की आँखों के आशू बहते ही जा रहे हैं परिवार में पत्नी और बेटी है पिडित परिवार ने बताया कि बेटी दस सितंबर की शाम पांच बजे निजी काम बताकर घर से निकली थी लेकिन वापस नहीं आई बेटी का मोबाइल भी लगातार सुचौफ जा रहा था इसके बाद जहां परिवार को एक और किसी अनुहूनी की चिंता सता रही थी वहीं दूसरी और सभी बेटी को खोजने में लगे थी यूती के परिजनों को यूवक का असली नाम उस वक्त पता लगा जब यूवक ने फोन कर बताया कि वो अफजल अंसारी है और उनकी बेटी से निकाह करने जा रहा है ये सुनते ही परिजनों के होश उड़ गए फोन में बात होती रही है मैं पता है नहीं है रमन करके बात होती थी और जब ये निकला इसकी आईडी चेक की आई तो अफजल के नाम से आया ऐसा ये ही इसका असली मेटर युवती के परिजनों ने गोविन नगर थाने में अफजल अंसारी के खिलाफ तहरीर थी युवक के खिलाफ FIR भी दर्ज हो गई 22 साल के लड़ की है वो घर से किसी काम कल जो है शां को किसी और युवती नहीं है और आज उनको जो नहीं को पून आया किशी अभजान लाम के बठति का भी इसी बताया है कि हमारे पास चाली करंदा लिया और उन ochinazer गुवसक्रे मिवक कर लिया गया है और उंकी तल्यस् tumor पुलिस का दावा है कि जल्द ही दोनों को खोज लिया जाएगा लेकिन सवाल यह है कि क्या कानपुर वाकई लव जिहाद का नया गड़ बनता जा रहा है तो मेरी लड़की ना वो किसी लड़के से कोई बात करती थी उसका नाम रमन नाम था उसके बात करती थी मुझे तो कुछ पता ही नहीं चला है कब बात हुई कैचे क्या हुई तो मैंने एक दुबार सुना है उसके मुह से रमन रमन नाम से अब मुझे पता चला है कि उसका न कर दो कर दो